तब तक हिंदुस्तान जिंदाबाद रहेगा, यह अंदुल ने हमारी ताकत है, यह ताकत है, आप उसको रोकने के लिए बॉर्डर पर खिले ठोकते हो, अब देश के किसानों की लड़ाय लड़ा है, वो शिपतिन राज्यों की लड़ाय नहीं है, कहां है, पोलिस ने उसका क क्या किया उसका एंकाउंटर किया है क्या क्या मार दिया वो पता नहीं है मुझे लगता है कि हमारे कानुन के किताब में से सब IPC धाराय खतम कर दी यह सुद्धू आप तक पकड़ा नहीं गया लेकिन 200 से ज़्यादा किसान कल धर्बंदर पदान जी यहां बोल रहे थे और बार बार हमारी तरफ कटाक्षा करके हमें ये बोल रहे थे कि सच सुनो सच सुनने से मोक्षप राप्त होता है हम तो छे साल से सच सुन रहे हैं जुटकों भी सच मांद रहे हैं लेकिन आज जो चल रहे हमारे देश में जो माहूल है मैं देखता हूँ जो सच बोलता है जो सच लिखता है उसे गद्दार देश द्रोही बोल दिया जाता है कल इस बारे में चर्चा हम लोगों ने की दिविजे साम ने बहुत उस बारे में कहा है सर जो सरकार से सवाल पूछेगा उस पर देश द्रोही का मुकदमा अश्ठोक दिया जाता है कितने नाम है आपको बता सकता हूँ हमारे सदन में संजय सिंग हमारे सदस है संजय सिंग उसके उपर देश द्रोह का मुकदमा है राधिप सर्देशाई जाने माने पत्रकार जिसको हमने सरकार ने पदमस्री दिया है पदमपुरसकार सनमानित किया है उसको हमने देश द्रोही बना दिया है शश्चित थरूर जो United Nation में हमारे देश के प्रतिनी दी थे MP है कैमिरेट में थे उसको भी देश द्रोही का उसके उपर मुकदमा ठोक दिया है जो सिंगु बाड़र पर रिपोर्टिंग करने वाले मंजीत सिंग धर्मेंदर सिंग और भी ऐसे बहुत से पत्रकार है या लेखक है उसको हमने इस कानून के तहट देश द्रोह के कानून के खिलब मुकदमा ठोक दिया है मुझे लगता है कि हमारे कानून के किताब में से सब IPC धाराएं खतम कर दी और सब देश द्रोही के धारा एक वह रग दी है डोमिस्टिक फाइलेंस हो तो भी देश द्रोह का मुकदमा ठोक देगा पंतव्रधान मोदी हमारे लिए आदर्णिय है देश के प्रधान मंत्री चेका हम सन्मान करते करते रहेंगे उन्हें प्रचंड़ भहुमत मिला है देश चलाने के लिए हमें मानते है लेकिन बहुमत जो होता है वो अंकार से नहीं चलाया जाता बहुमत बड़ा चंचल होता है हमारे मराठी के एक संत है तुकाराम उसने कहा है निंदकाचे घर आसावे शेजारी उसका मतलब है जो आपका निंदक है जो आपके ओपर खिटिसाइज करता है आपको आईना दिखाता है वो आपके असपास रहना चाहिए उसका घर आपके बगल में रहे लेकिन आज ऐसा है कि जो निंदा करे जो टिका करे आप उसको बदनाम कर देते हो जैसे किसान अंदोलन जिस तरह से इस किसान अंदोलन को भी बदनाम करने की कोशित या साजी चल रही है मुझे लगता है देश के प्रतिष्टा के लिए ठीक नई है किसानों के लिए ठीक नई है हम सब के लिए ठीक नई है 26 जाने वारी लाल के ले पर तिरंगे का अफमान हुआ उससे हमारे प्रधान मंत्री बहुत दुखी हो गया पुरा देश दुखी हो गया लेकिन लाल किले पर तिरंगे का अफमान करने वाला जो कोई दिव सिद्धू है यो कौन है किसका आद्मी है उस बारे में तो आप नहीं बता दे वो किसका आद्मी है उसको किसने ताप कर दी है ये सुद्धू अब तक पकड़ा नहीं गया लेकिन 200 से ज़्यादा किसान इस प्रकड़ में तिहार जिल में बंध है और उनके उपर देश-द्रोह का मुकदमा चल रहा है सो से ज़्यादा अंदोलक जो युवा है वो लापता है वो कहा है पोलिस ने उसका क्या किया उसका एंकाउंटर किया है क्या क्या मार दिया वो पता नहीं है तो ये जो है ये देश-द्रोही है अपने हक के लिए लड़ते हैं लेकिन देश-प्रेमी को हैं हमारे देश में अर और याश्टरिया निश्टनल सिकूरिटी ऐफीशल सिक्रेट संदरबाद उस इसंदरबा में उसने जो सामने लाया है पुरा ऐफीशनल सिक्रेट तोड़ दिया हमारा बालकोट स्ट्राइक के बारे में पहले से जानकारे अदोटियी हएम वहे हम उसको आपका प्रोटेक्शन है यह राष्ट्रे सुरक्षा का मामला है आप उसके उपर बात नहीं करते और यहीं आदमी यह अरणब गोस्वामी जो हमारे मंत्री बैटे वहां प्रकाज जावडेकर जी हम उसका अधर करते हैं हमारे महाराष्ट्रे से क्या लिखा उसके बार में एक ट्वे अंकर जिस भाषा का इस्तेमाल करते हैं हम छुड़ हम राजनीती में हमारे बारे में आप कुछ भी बोलो हम सैन लेगे लेकिन एक कैबिनेट में एक हमारे मंत्री है उस बारे में जो बात करती है और आपको शरम आनी चाहिए सबको आप उसको शरंडे रखि है तो यह जो चल रहा है यह नहीं चलेगा सर राष्ट्र पती जी ने अपनी संबोधिन में कहा है भारत जब जब एक जूट हुआ है तब तब उसने असंभव से लगने वाले लक्षों को प्राप्त किया है एक जूटा की बात की है अगर यह बात सच है तो गत तिन महेनों से दिल्ली के सिमा पर किसान अंदोलन के एक जूटा तोड़ने में सरकार क्यों लगे है हदारों किसा अपके छे में आफ पर अपने हक के लिए लड़ रहे हैं और आप इस एक जूटा में आपको देश्ट रोह दिखता है प्रीज चेर्मन सर चेर्मन सर यह पंजाब हर्या प्राणा और पच्चिम यूपी का किसान पूरे देश के किसानों की लड़ाई लड़ रहा है वो सिफ्टीन राज्यों की लड़ाई नहीं है और पूरा देश उनके साथ है तो उनको देश जो है कहना ठीक नहीं यह पंजाब का किसान हमारा सिख भाई जब मुगलों से करोना वाइरस में लंगर बाट रहा था तो देश प्रेमी था लिकिन आजो अपने हक के लिए लड़ता है तो खलिस्तानी हो गया जो देश रही हो गया यह कौन सान्या है आप उसको रोकने के लिए बॉर्डर पर खिले ठोकते हो बड़े-बड़े बैरिकेट्स करते हो यह बैरिकेट्स यह किले का जाल अगर आप लड़ा के बड़र पर करते तो चिन की राइट संजे जी प्रीज अंदर नहीं आती मैं आपको बताना चाहता हूं सर यह ठीक नहीं है लेकिर यह अंदोलन यह अंदोलन जब तक जिंदा है तब तक हिंदुस्तान जिंदाबाद रह क्यों संजे जी यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले ताकि देश विदेश के जुड़ी खबरें आप मिश्ट न करें क्योंकि करोना काल में दो गस दूरी मास्क है नमस्ट